रोजाना इन चीजों को तकिए के नीचे रखकर सोएं, यकीन माने किस्मत जाग जाएगी। अक्सर आपने देखा होगा, जब कभी बच्चे सोते सोते डर जाते हैं तो उनके तकिए के नीचे कैंची या चाकू रखा जाता है। ऐसा इसलिए किया जाता है क्योंकि कैंची और चाकू आपके पास नकारात्मक ऊर्जा को आने से रोकते हैं। आज हम आपको कुछ ऐसे ही उपाय बताने जा रहे हैं, जिसमें तकिए का इस्तेमाल कर आप अपनी बंद किस्मत के दरवाजे खोल सकते हैं। आइए जानते हैं इन उपायों के बारे। अपने तकिए के नीचे लोहे की कोई चीज जैसे चाकू या कैंची रखकर सोने से बुरे विचार नहीं आते हैं, यह नकारात्मक ऊर्जा को आपके पास आने से रोकते हैं। सफेद कपड़े में सौंफ बांधकर तकिए के नीचे रखकर सोने से यह राहु दोष दूर करने में मदद करता है। ऐसा करने से आपको बुरे सपने और मानसिक परेशानियां से छुटकारा मिलता है। इस उपाय से राहु का बुरा प्रभाव कम होता है। सोते समय अपने तकिए के नीचे लहसुन की कलियां रखकर सोने से आपके आसपास सकारात्मक ऊर्जा का संचार होता है। यह नकारात्मक ऊर्जा को खत्म कर आपको अच्छी नींद में मदद करेगा। आप अपने सिरहाने के सोना या चांदी का आभूषण रखकर सोएं, इससे मंगल दोष दूर होता है। अगर आपकी जिंदगी में नकारात्मकता ने घर कर लिया और आपको बार-बार खराब विचार आते हैं, ऐसे में भी आपको अपने तकिए के नीचे लहसुन रखकर सोना चाहिए। परीक्षा से डर लग रहा हो तो ऐसे में किताबों को तकिए के नीचे पास में रखकर सोएं। ऐसा करने से आपको सफलता मिलेगी। विज्ञापन। अगर सही से सो नहीं पा रहे हो तो इसकी वजह कुछ भी हो, तकिए के नीचे हरी इलायची रखकर सोएं। इससे आपको गहरी नींद आएगी। अगर सोते हुए रात को डरावने सपने आते हैं तो तकिए के नीचे या पास में हनुमान चालीसा रखकर सोने से रात में डर नहीं लगेगा।